Hi everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आशा करती हूँ कि आप बहुत ही अच्छे होंगे, उम्मीद करती हूँ। तो फ्रेंड्स आज की video बहुत ही खास होने वाली है आपके लिए। तो video अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन घंटे को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी video आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँच जाए। हर रोज़ मैं एक ऐसी video डालती हूँ जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो, काफ़ी अच्छा हो। तो फ्रेंड्स चलिए आज की video में बिना देर किए शुरू करती हूँ। तो आज की video खास करके उन लोगों के लिए है जिनके बाल काफ़ी झड़ झड़ रहे हों, काफ़ी टूटते हों। बाल लंबे तो है लेकिन वो बिल्कुल झाड़ू पोछा के तरह हो, तो बाल रूखे बेजान एकदम से जो हो चुके हैं वो उनमें जान डालेगा ये रेमेडी। बहुत ही अच्छी रेमेडी है क्योंकि एलोवेरा जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा हर बहुत ही बीमारियों में काम आता है। ये हमारे जैसे कि फेस के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो हमारे स्किन के लिए जितनी फ़ायदेमंद है उतना ही हमारे बाल के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इस तरह से देखिए हमने एलोवेरा को छोटे टुकड़े कर लिया है क्योंकि इसे हमें बिना छिलका उतारे ही छोटा टुकड़ा करना है। आप चाहे तो इसके छिलके उतार सकती हैं, लेकिन अगर नहीं उतारे तो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इसे हम ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हमने क्या किया है कि इसे छोटे-छोटे टुकड़े को कट कर लिया है और कट करने के बाद इसे ग्राइंडर जार में डाल दिया है। तो ग्राइंडर जार में इसे डालने के बाद क्या करना है हमें कि इसकी अच्छी सी एक पेस्ट रेडी करनी है। तो ग्राइंडर जार में डालने के बाद इसे हम पीस लेंगे, इसे ग्राइंड कर लेंगे, जिससे ये हमारे बहुत अच्छी एक पेस्ट बन करके तैयार हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने इसे पीस लिया है, इसे ग्राइंड कर लिया है और ये बहुत ही अच्छा एक पेस्ट के रूप में तैयार हो चुका है। तो इसके पेस्ट को हम बहुत ही अच्छी तरह से यूज़ करेंगे। तो यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसे एक बाउल में निकाल लेना है। तो छोटा कोई सा बाउल में आप इसे निकाल लें। तो ग्राइंडर जार से देखिए कि हमने इसे छोटा सा बाउल में निकाल लिया है। फ्रेंड्स ये रेमेडी जो है आपके बालों को काफ़ी लंबा घना करेगा, झड़ते टूटते बालों को ये बंद करेगा और जो बाल जैसे कि बिल्कुल भी ख़त्म हो चुकी है वहाँ ये दूसरी बालों को उगाएगा। आपके बालों को काफ़ी अच्छा शाइनिंग लाएगा, चमक लाएगा और ये कंडीशनिंग के भी काम करेगा। तो बहुत ही अच्छी ये रेमेडी है। तो इसे यूज़ करें और यूज़ करने के बाद अपने बालों को काफ़ी अच्छा हेल्थफुल पाओगे। तो दूसरी चीज़ जो इसमें हमें एलोवेरा में डालना है वह है अंडा। अंडा बहुत ही अच्छा होता है हमारे बालों के लिए। अक्सर गंजे लोग ना अंडा अपने सर पे लगाते हैं जिससे कि उनके बाल बहुत जल्दी आ जाती है। तो इस तरह से हमें क्या करना है कि एक अंडा लेना है और अंडे को क्या करना है इसमें तोड़ के डाल लेना है। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स ये हमारे जो अंडे होते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, बहुत अच्छा बालों के लिए बहुत अच्छी ग्रोथ लाते हैं। तो इस तरह से देखिए हमने एक अंडे को इसमें तोड़ करके डाल लिया है दूसरे बाउल में, और दूसरे बाउल में डालने के बाद फ्रेंड्स इसे अच्छी तरह से हमें फेंट लेना है, जैसे कि हम अंडा बनाते टाइम जो फेंटते हैं उस तरह से फेंटना है, जिससे कि एलोवेरा में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो देखिए हमने अच्छी तरह से इसे फेंट लिया था और फेंटने के बाद इसे हमने एलोवेरा में डाल दिया है, और एलोवेरा में डालने के बाद भी इसे हमें बहुत ही अच्छी तरह से फेंट लेना है। इस तरह से दोनों चीज़ों को काफ़ बहुत ही अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स जैसे देखिए हमने अंडे जैसे फेंटते हैं वैसे हमें इसे मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स इसे अप्लाई जब करोगे और जब इसके रिज़ल्ट आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा मिलेगा। हफ्ते में 2 से 3 बार लगभग इसे ज़रूर अप्लाई कर लेना। इससे क्या होगा कि आपके बाल बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। फ्रेंड्स इसे अप्लाई कर कैसे करना है, आप नहाने से 2 घंटे पहले लगभग इसे अपने बालों में अप्लाई कर लें और अप्लाई करने के बाद इसे लगभग अपने बालों पर ड्राई होने दें। तो जैसे ही ये ड्राई होगा, ड्राई होने के बाद जब ये अच्छी तरह से ड्राई हो जाएगा तो इसे आप अपने बालों बालों को धोए, नहाएं। तो इस तरह से इस इसके जितनी भी बाल आपकी बाल की लेंथ है ये हर जगह लगने चाहिए। खास करके इसके बालों की जो जड़ें होती है उसमें भी आप बहुत ही अच्छी तरह से इसे अप्लाई कर ले, मसाज कर ले और जितने भी आपके बाल हैं सारे बालों में अच्छी तरह से इसमें अप्लाई करें। तो बालों की जड़ से लेकर के लंबाई तक जितने भी आपके बाल हैं वो सारे जगहों पर अच्छी तरह से अप्लाई कर लें और अप्लाई करने के बाद इसे ड्राई होने तक रखें। लगभग आधे घंटे में ये ड्राई हो सज हो जाता है और ड्राई होने के बाद जब ये बहुत अच्छे तरह से ड्राई हो जाए तो इसे आपको ठंडे पानी से धो लेना है और धोने के बाद इसे अच्छे से आप जो किसी टॉवल, कोई भी कॉटन टॉवल से लेकर के और इसे अच्छी तरह अपने बालों को पोंछ लें। बहुत ज़्यादा रगड़ करके बालों को नहीं पोंछना चाहिए, इस तरह से बाल कमज़ोर हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स इसे क्या करना है कि अच्छे से पोंछ लेना है और पोंछने के बाद इसका रिज़ल्ट जो देखोगे आप काफ़ी अमेजिंग सा रिज़ल्ट देखोगे। तो इस तरह से आप अपने बालों को फिर से सुखा लें और सुखाने के बाद आप नारियल तेल लगा लें या जो भी तेल आप यूज़ करते हो तो थोड़ा सा हल्का सा इसे ज़रूर लगाएं। इससे आपके बालों में काफ़ी अच्छा शाइनिंग आ जाएगा, काफ़ी अच्छी चमक आ जाएगी। तो फ्रेंड्स video अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी video आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए video के साथ। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे।